अस्रावलिंकू माई यूट्वी फैमिली कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हो कि सब बहुत अच्छे से होगे है रिस होगे असर बेफुजूल होता है क्योंकि जब तक आप उसको प्लाई करते रहते हैं तब तक तो उसका काम ठीक रहता है लेकिन फिर बात में उसका असर बिल्कुल जाता है और आच जो मैं आप लोगे साथ एक लोशन बना कर दिखाऊंगी उसमें ऐसी ऐसी चीज़े हैं जो आपकी इसकीन को रिपैर करेगी रातो रात आप सोते रहेंगे लेकिन आपकी इसकीन पर रिपैरिंग का काम चालू रहेगा सारी चीज़े आपके घर से होंगी एक भी पैसा बाहर से नहीं लगने वाला है और सबसे बड़ी बात आज की जो लोशन की मैं बात बता दू कि इसमें ह जो कि हमारी सकीन के लिए डॉक्टर सजेस्ट करते हैं गलाइकॉलिक एसिड जो होता है वो आपकी इसकीन को डीपली जाकि मॉस्टराइज करता है ड्राइ स्कीन हो ओईली स्कीन हो कोई भी इसकीन हो गलाइकॉलिक एसिड आपकी इसकीन को बहुत जादा डीपली हाइडरे निसने आपको तुछ क्भी रेमेडी आज शेयर और कहला है सबको पहें पेटा है, और हमारी में तुछ के लिए किते में सबस्क्राइब करे हैं प्रमासबूल भीटामीन वितामीन, बिसने हई हैं पार con吸ण के रहा होता है और जिसमें एड होगा तीसरा इंग्रेटेंट वो होगा आपका स्किन टोनर यानि कि रात भर आपके टीशू पर काम करेगा, आपकी स्किन को टोन करेगा, आपकी स्किन पर कसावट लाएगा, ऐसी ऐसी चीज़ से अगर आपकी लोशन में अवेलबन हो तो आपकी स्किन बिल पर अपने की जो भी लोग जो णहीं कमेंट करेंगे मेरे वीडियो पर ले दो आने वाले next वीडियो में उनके नाम का मैं में शाट ऐंटोऊट दोंगी ident इसना जो नाम है साथ में ही इनोंने कमेंट भी किया था तो उनका नाम है Mr.Kafi, Ahmed इनोंने भी मेरे चैनल पर बहुत यूनिक कमेंट किया था तो थैंक यू ऐसे ही अगर आपको भी अपने नाम का शाट आउट चाहिए मेरे वीडियो में तो अच्छा सा कमेंट करना जो कि बिल्कुल यूनिक और डिफरेंट हो और जो दिल को छूँ जाए इस नाइट क्रिम या नाइट लोशन का जो सबसे पहला की इंगरेडेंट है वो है हमारा गलीसरीन गलीसरीन जो है हमारी स्किन को मॉस्टराइज करता है डेपली हाइडरेट करता है आपकी स्किन को इविन करता है ड्राइ स्किन के लिए बहुत सूधिंग है जैसा कि मैंने अपनी वीडियो में बताया है कि मैं अपने इस लोशन में गलाइकॉलिक एसिट का यूज़ करने वाली हूँ तो आपको मैं बता दू फॉर दा काइन इंट्वरमेशन कि गलीसरीन में गलाइकॉलिक एसिट भरपूर होता है जो कि हमारी स्किन की इलास्टरिसिटी को बरकरार हमारी स्किन को मॉस्चराइज करता है हमारी स्किन की दाव धपो को भी एकम करता है हमारी स्किन की फाइन लाइन और जुरियों को रेडियोस करके हमारी स्किन को स्मूद और सिल्की टिक्स्टर देता है तो हमें ले लेना है यह हाफ टी स्पून इसमें हमें एक चमच भर के अच्छे से एक टेबल स्पून जो बड़ा चमश होता है खाने वाला उसमें हमें विटामिन सी यानि की नेमबू का रस एड़ कर देना है यह हमारी स्किन का ब्लीचिंग एजन्ट है क्योंकि यह हमारी स्किन को वाइटन ब्राइटन करता है रात भर यह आपकी स्किन को गोरी रंगत प्रोवाइट करेगा सुभा जब आप उठेंगे तो आपकी स्किन बहुत निक्री मॉस्चिराइज और सपल दिखेएगी आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा करसावट होगी और आपकी स्किन बहुत हद तक दाग धपों से करता है यह मारी स्किन को कसावट देता है इसकिन को बूढ़ होने से बचाता है हमारी स्किन को जितने भी पोर्ट से उनको श्रिंक करता है और साती हमारी स्किन को बहुत ठंडा रखता है हमारी स्किन की गंग्मी को यह खत्म करता है दाने दाग धपे हैं तो उनको भी यह फिल दियो कि फुलाब के आर्के से बनाओ होता हैं, तो इस में चल को हमें अच्छे से इन रिफ चीजों को मिला लेना है, इसको आसानी से फ्रीज में स्टूर करके सकते हैं, यह खराब नहीं होगा, इस लचन को अच्छे से वाउच करेंगे, आप ते एस सी एप्लिकेशन कर इसे तप तपांपर आपको ले रहा है और इस तरह से हठके एक । न फड़ी करकर अपनी सक्ट डभ लेते हैं तको ऑपनी पर डबड़ दा दे अपको 5 मिनट तक आप चाहें तक मसाज भी ले सकते हैं क्योंकि इसमें जो जो भी चीजे में एड की हैं वो सब आपके एक फेशल मसाज भी दे सकते हैं अंदर तक एब्सॉर्ब हो जाएगी सारी चीजे तो कुछ दिनों में ही आपको वाइटनिंग के अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आपकी ग्लो करेगी और आपके इसकीnyग कम दागवियो जो भी होएं हर सकीन पर च्छोटे च्छोटे से डागवियों होते हैं जो के हंकों ऐसी आंकों से किसी होते संहते हैं मतलब होती है दागवर erfahren मिशिंग आप सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक मुझे अपने प्यार में दुआओं याद रखिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा और हां जोड़ों अभी जोड़े हैं तो अगेन सब्सक्राइब करते जल्दी से और मेरी इंस्टाग्राम की आईडी पर भी मुझे सप पुम सब्सक्राइब हैंky